आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Burger King के results के ऊपर। Burger King के आज दोस्तों नतीजे आने वाले थे, किस प्रकार के नतीजे आए हैं ये आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा कैसे नतीजे हैं। तो दोस्तों आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और फ्रेंड्स अब देखो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको अगर वीडियो ये अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो देखिए Burger King में आप देखेंगे तो Burger King results से पहले काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करके दिखाया है। 154.10 पे आज इसने क्लोजिंग दी है, तीन रुपये चालीस पैसे शेयर बढ़ा है और 2.26% आपको शेयर में आज तेज़ी देखने को मिली है। बट जो दोस्तों नतीजे आए हैं वो थोड़े से ख़राब आए हैं। पहले आपको बता देता हूँ किस प्रकार के वो नतीजे हैं, आपको मैं दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए Burger King Q3 results, fast food chain reports net loss of 29 crore, revenue declines by 28%। तो दोस्तों आ, लिस्ट होने के बाद फर्स्ट टाइम इन्होंने अपने results घोषित किए हैं और वो जो results आपको देखने को मिले हैं वो थोड़े से देखिए निराशाजनक है और आपको इनके लॉस देखने को मिला इस बार 29 करोड़ का results में और जो रेवेन्यू है वो दोस्तों करीबन 28% डिक्लाइन हुआ है। तो देखिए ये थोड़ा सा ख़राब न्यूज़ है क्योंकि देखिए results अगर ऐसे आएंगे तो थोड़ा सा देखिए जो निवेशक है जिन्होंने अच्छा सोच के यहाँ पे आपको देखिए पैसा लगाया है वो उनको थोड़ा सा यहाँ पे काफ़ी आपको दुख देखने को मिलता है। बट अगर हम पूरा पढ़ते तो क्या बोला है मैनेजमेंट में वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो company revenue in the quarter decline 28.4% on year to rupees 163.19 crore. However, on a sequential basis, company's top line showed growth of 69%. आपको भले यहाँ पे लॉस ज़रूर देखने को मिला है, लेकिन जो टॉप लाइन होती है कंपनी की वहाँ पे करीबन 69% का आपको ग्रोथ देखने को मिला है। तो ये एक अच्छी खबर है क्योंकि दोस्तों अगर टॉप लाइन यहाँ पे इंप्रूव होती है तो डेफिनेटली कंपनी अच्छा कर रही है, इसके कारण वो इंप्रूव हो रही है। तो ये आपको काफ़ी बढ़िया इंक्रीज देखने को मिला है। तो देखिए यहाँ पे जैसे in its first quarterly earnings announcement post a stellar listing on the bourses in December, Burger King India reported a net loss of 29.02 crore for the quarter ended December against a net loss of 21.72 crore in the year ago quarter. तो देखिए क्या हुआ है, कंपनी ने सबसे इम्पोर्टेंट क्या था कि यहाँ पे आ, सब कुछ बंद था और देखिए इनका जैसे कारोबार बिल्कुल ठप था, बट वापस से आपको देखिए यहाँ पे सब कुछ ओपन होता हुआ नजर आया। जो पहले आ, करीबन 21 करोड़ का लॉस था वो बढ़ के 29 करोड़ का हो चुका है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो लॉस में आपको एक इंक्रीज ही देखने को मिला है। अगर यहाँ पे देखते हैं टोटल तो, तो ये 29 से 21 करोड़, जो 21 था उससे 29 करोड़ हो चुका है। बट अगर आप देखते हैं कंपनी के रेवेन्यू में तो वहाँ पे भी करीबन आपको 28.4% का डिक्लाइन देखने को मिला है, जो अब हो चुकी है 163.19 करोड़। तो यहाँ पे डेफिनेटली देखिए आपको स्टॉक ने आ, अर्निंग्स सबसे लिस्टिंग के बाद तो काफ़ी अच्छा करके दिखाया, दो सौ रुपये तक गया, उसके बाद आप देखेंगे एक प्रॉफिट बुकिंग आई। बट यहाँ पे जो कंपनी ने रेवेन्यू ग्रोथ आपको दिखाई है वो थोड़ी सी ख़राब है, डिक्लाइन देखने को मिला twenty eight point four percent का। बट कंपनी का जो टॉप लाइन है, जैसे आपको मैंने पहले कहा, वो आपको एक ग्रोथ देखने को मिली है सिक्सटी नाइन परसेंट की। कंपनी ने क्या कहा है? कंपनी ने कहा है कि जो इसका रेवेन्यू है वो करीबन 72 परसेंट रिकवर हो चुका है जो पिछले क्वार्टर में से था। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, the company said that its revenue had recovered to 72 percent on the level they were in the same quarter year ago, suggesting that the quick service restaurant operator is still reeling the impact of COVID-19 pandemic. तो देखिए इन्होंने कहा है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण थोड़ा सा इनको अपना आपको ग्रोथ है वो जो आपको धीरे देखने को मिल रही है, बट कंपनी ने अभी भी कहा है कि जो 72 परसेंट इनकी जो ग्रो रेवेन्यू होता है वो वापस से रिकवर होना चालू हुआ है, तो उनका काम फिर से चालू होना लग गया है। अगर आप देखते हैं at the end of January Burger King said that the recovery in the top line was at 99% of the pre-COVID levels and 86% on of the same month year ago. तो यहाँ पे कंपनी ने जो बोला तो है, लेकिन बट इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए आगे के जो क्वार्टर्स अब आएंगे वहाँ पे प्रॉफिट आपको दिखाना पड़ेगा इनको। अदरवाइज देखिए अगर यहाँ पे कंपनी आपको अगर वापस से लॉस दिखाती है अगले क्वार्टर में तो फिर थोड़ी सी एक दिक्कत की बात होगी। यहाँ पे आप देखते हैं तो कंपनी ने क्या कहा है, company same store sales a key metric in judging the revenue performance of each store decline by thirty four point eight percent but recovered sequentially from a decline of forty eight point six percent. तो जो पहले 48.6% इनकी देखिए क्लोज थी इनकी सेल्स, अब वो हो चुकी है 34%। तो आप देखेंगे सेल्स में फिर से आपको एक इंक्रीज देखने को मिला है, करीबन यहाँ पे देखेंगे 14% का फ्रॉम बैक। बट ओवरऑल मुझे लगता है कि देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, कल देखना होगा यहाँ पे क्या देखना। अगर गिरावट मिलती है तो देखिए मेरी यहाँ पे सलाह खरीदारी की रहेगी, क्योंकि देखिए एक सौ तीस रुपये से यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस आ जाता है फिर शेयर का। 130 के नीचे अगर ये जाता है तो फिर दिक्कत होगी, बट अदरवाइज़ यहाँ से मुझे लगता है कि वापस से शेयर आपको अप मूवमेंट दिखाएगा। अब वापस से दोस्तों शेयर के चार्ट पे लौट जाते हैं। तो अगर आप दोस्तों इसका चार्ट देखते हैं तो करीबन शेयर ने पिछले तीन महीने के अंदर आपको एक 27% का मूव ज़रूर दिखाया है, बट आप देखेंगे पिछले एक महीने के अंदर तो एक महीने के अंदर शेयर ने आपको करीबन पाँच परसेंट की गिरावट दिखाई है। तो ये थोड़ा सा दिक्कत की बात है। बट अगर देखेंगे लास्ट पाँच दिन में तो पाँच दिन में शेयर ने काफ़ी बढ़िया ग्रोथ करी है ग्यारह परसेंट की, ग्यारह परसेंट बढ़ चुका है शेयर। बट अब देखेंगे तो कल आपको रिजल्ट का यहाँ पे इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होंगे पहले वो देख लेंगे, पहले टेक्निकल्स देख लेते हैं, फिर आपको कल के लेवल्स बता देता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप टेक्निकल्स में देखेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है बाइंग सेलिंग किस प्रकार होती है। तो आप देखेंगे आखिरी मिनटों में शेयर में आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है seventeen sell two buy. Oscillators यहाँ पे बाइंग दिखा रहे हैं but moving average strong sell recommend कर रहे हैं। देखिए इनको पता रहता है कि बाइंग्स आपको कैसा नतीजा आने वाला है। तो यहाँ पे देखिए पहले सेलिंग प्रेशर आपको बिल्ड होता हुआ नजर आया है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे शेयर के टेक्निकल्स तो देखिए क्या दे रखा है, रेजिस्टेंस फर्स्ट 152 क्रॉस हो गया था जिसके ऊपर क्लोजिंग भी दे दी।
Five third second and one fifty nine third. तो कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स कल आपको क्या देखने को मिलेगा यहाँ पे कि अगर यहाँ पे कल अपने लेवल्स जो लेवल्स होने वाले हैं कल इंपॉर्टेंट वो होंगे दोस्तों 145 और 140। अब अगर कल 145 तक भी गिरता है तो देखिए ये ठीक ठाक गिरावट होगी और थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगी शेयर के अंदर। बट अगर कल 140 का लेवल ब्रेक होता है तो फिर यहाँ पे दोस्तों थोड़ी चिंता की बात होगी, क्योंकि 145 और 140 दोनों ही आपको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है शेयर के। और फिर जो सपोर्ट आता है वो आता है 130 का, 130, 120 का। तो यहाँ पे कल 140 का अगर लेवल ब्रेक होता है तो यहाँ पे आपको डाउनफॉल देखने को मिलेगा करीबन यहाँ से 15 से 20 रुपए का, और 120 रुपए तक आपको शेयर डाउन जाता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ पे कल इंपॉर्टेंट डे होने वाला है। देखिए यहाँ पे कंपनी की कमेंट्री देखें तो वो थोड़ा सा वापस से आपको देखिए ग्रोथ की कोशिश कर रही है, ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन कर रही है, बट ओवरऑल आप देखेंगे तो अभी रिजल्ट्स खराब है, तो कल थोड़ा सा एक्शन आपको नेगेटिव देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना था, आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को शेयर भी करिएगा। Thank you friends for watching this video.